नमस्कार, मैं रुपेश आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके इस यूट्यूब चैनल पर। जैसे कि आपको देखने को मिल रहा है कि इस महीने में, इस साल, नया साल में बहुत सारी वैकेंसियां निकल कर आ रही है। जैसे कि CG vyapam से निकल कर आया है, C G P S C से निकल कर आ रहा होगा, है ना। जैसे कि आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग से एक नई वैकेंसी निकल कर आई है। यहाँ पर विज्ञापन जारी किया गया है। तो यूनानी चिकित्सा अधिकारी चिकित्सक यूनानी के पद पर सीधी भर्ती के लिए आवेदन आया है। इसके बारे में बताने वाला हूं कि ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि कब होगी, इसकी अंतिम तिथि कब होगी, इसकी चयन प्रक्रिया क्या होगी, इसकी योग्यता क्या है, ये सब इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। जो लोग चैनल पर नए हैं जल्दी से वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में जो बेल आइकन की घंटी उसे जल्दी से प्रेस कर लीजिए ताकि नए वीडियो आने से आपको नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे अच्छी बात यह है कि इसका सिलेबस भी मैं बताने वाला हूं, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। जैसे कि आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि प्रकाशन की तिथि उन्नीस जनवरी दो हज़ार बाईस को दिया गया है। चलिए आपको ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि बता देता हूं कि इसकी प्रारंभिक तिथि अट्ठारह जनवरी दो हज़ार बाईस को है और अंतिम तिथि है सोलह फरवरी दो हज़ार बाईस को दिया गया है। चिकित्सा अधिकारी चिकित्सा यूनानी के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। और कितने पदों पर है चलिए आपको बता देता हूँ। यहाँ पर टोटल ये उन्नीस पदों के लिए वैकेंसी निकल कर आई है। तो यहाँ पर पद का नाम देख लेते हैं। तो यूनानी चिकित्सक अधिकारी यानी चिकित्सक अधिकारी के लिए यहाँ पर दिया गया है टोटल अठारह पोस्ट दिया गया है। अनारक्षित के लिए दो पोस्ट है, अनुसूचित जनजाति के लिए पाँच पोस्ट है और अनुसूचित जनजाति के लिए ग्यारह पोस्ट दिया गया है। इसके बाद बैंक लॉक के लिए एक पोस्ट दिया गया है अनुसूचित जनजाति के लिए। टोटल पोस्ट उन्नीस है। और वेतनमान की बात करते हैं तो यहाँ पर छप्पन हज़ार एक सौ से एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये तक इसका दिया गया है वेतनमान। चलिए आपको पद का नाम बताता हूँ। यूनानी चिकित्सा अधिकारी चिकित्सा यूनानी के लिए है और सेवा श्रेणी के लिए राजपत्रित द्वितीय श्रेणी के लिए वेतनमान लेवल ट्वेल्व है, छप्पन हज़ार एक सौ से एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये तक। आयु सीमा की छूट के बारे में बात करते हैं तो छत्तीसगढ़ राज्य स्थानीय निवासी विधवा परित्यक्ता अथवा तलाकशुदा महिलाओं के लिए उच्चतर आयु सीमा में पाँच वर्ष की छूट प्रदान की गई है। आयु सीमा की बात करते हैं तो यहाँ पर बाईस वर्ष से कम तथा तीस वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। परीक्षा केंद्र की बात करते हैं तो इसका रायपुर में होगा परीक्षा का केंद्र। और ऑनलाइन आवेदन हेतु आवेदन का शुल्क यहाँ पर दिया गया है। छत्तीसगढ़ के मूल स्थानीय निवासी जो कि छत्तीसगढ़ के लिए अनुसूचित अनुसूचित जनजाति जनजाति अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए साढ़े तीन सौ रुपये दिया गया है तथा छत्तीसगढ़ से बाहर के लिए छत्तीसगढ़ बाहर के आवेदकों के लिए यहाँ पर चार सौ रुपये शुल्क आवेदन लिया जाएगा।
परीक्षा की योजना की बात करते हैं तो यहाँ पर चयन दो पर दो चरणों में होगी, प्रथम चरण और द्वितीय चरण। यहाँ पर साक्षात्कार के लिए बताया गया परीक्षा तीन सौ अंकों का होगा और साक्षात तीस नंबर का, कुल टोटल तीन सौ तीस अंकों का होगा। और परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रकार का प्रश्न पूछा जाएगा, जिसमें प्रश्नों की संख्या डेढ़ सौ होगी और तीन घंटे का समय दिया जाएगा और, और तीन सौ नंबरों का अंक होगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर सिलेबस बताया गया भाग वन का छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान पचास प्रश्न का है जो सौ अंकों का होगा और यूनानी चिकित्सा के लिए सौ प्रश्न होंगे जिसमें दो सौ अंकों का होगा। कुल यहाँ पर डेढ़ सौ प्रश्न दिया गया है तीन सौ अंकों का। अब सिलेबस की बात करते हैं, यहाँ पर छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान पचास प्रश्न होंगे जिसमें सौ अंकों का होगा। भाग टू में क्या करना है, यूनानी चिकित्सक सौ प्रश्न होंगे दो सौ अंकों का। कुल यहाँ पर डेढ़ सौ प्रश्न दिया गया है और तीन सौ अंकों का होगा। सबसे ज़रूरी सूचना यह है कि आयोग साक्षात्कार के लिए आयोग के प्रक्रिया नियम दो हज़ार चौदह के अनुसार विज्ञापित पद हेतु प्राप्त आवेदनों की संख्या के आधार पर यदि आयोग द्वारा सीधे साक्षात्कार के लिए जाने का निर्णय लिया जाता है तो साक्षात्कार के कुल सौ अंकों का होगा, जिसमें आपको तैंतीस परसेंट अंक लाना अनिवार्य है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों के मामले में तेईस अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। यहाँ पर छत्तीसगढ़ के सामान्य ज्ञान का सिलेबस दिया गया है, ये तो सभी में रहता है, सभी व्यापम में, पी एस सी में तो सामान्य बात है, है ना। तो आप लोग तैयारी करते रहें। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, और आने वाले वीडियो में और बहुत सारी वैकेंसियाँ बताने वाला हूँ। आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।